सुप्रभात, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे और अगले आधे घंटे में आपके पास होंगी तमाम अहम खबरें। मैं हूँ प्रीति सिंह। आइए शुरुआत करते हैं मुख्य समाचारों के साथ। आंध्र प्रदेश और ओडिशा में तबाही मचाने के बाद कमजोर पड़ा चक्रवात तितली। राहत और बचाव का काम युद्ध स्तर पर जारी। प्रधानमंत्री का दोनों राज्यों को हर मुमकिन मदद का भरोसा। आज भी कई जिलों में भारी बारिश की आशंका। एनजीटी का दिल्ली समेत 23 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को वायु गुणवत्ता मानकों में सुधार के लिए दो महीने में कार्य योजना तैयार करने का निर्देश। वायु गुणवत्ता निगरानी समिति गठित करने का भी आदेश। केंद्र और राज्यों के प्रदूषण नियंत्रण बोर्डों से सार्वजनिक शिकायत निवारण के लिए पोर्टल विकसित करने की कही बात। 2025 तक भारत में 400 अरब डॉलर के इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादन का लक्ष्य। केंद्र सरकार ने जारी किया राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स नीति 2018 का मसौदा। उभरते तकनीकी क्षेत्र में स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ावा देना मकसद। महात्मा गांधी के 150वें जयंती वर्ष पर केंद्र की विशेष माफी योजना के पहले चरण में देश भर की जेलों से 900 से ज्यादा कैदियों की रिहाई। दूसरे चरण और तीसरे चरण में 6 अप्रैल और 2 अक्टूबर 2019 को और कैदी होंगे रिहा। भारत और वेस्टइंडीज के बीच आज से हैदराबाद में दूसरा टेस्ट। सीरीज में टीम इंडिया एक शून्य से आगे। जकार्ता में पैरा एशियाई खेलों में भारत की झोली में अब तक 50 मेडल। चक्रवाती तूफान तितली से पीड़ित ओडिशा और आंध्र प्रदेश के तटवर्ती इलाकों में राहत और बचाव का काम तेजी से जारी है। एनडीआरएफ की टीमें राज्य प्रशासन के साथ मिलकर राहत कार्यों में जुटी हुई हैं। हालाँकि अब चक्रवाती तूफान तितली कमजोर पड़ गया है और पूर्वोत्तर दिशा की तरफ बढ़ गया है, लेकिन आज भी ओडिशा के कई जिलों में भारी बारिश की आशंका जताई गई है। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने जिला प्रशासन से आपदा पीड़ितों को तुरंत मदद मुहैया कराने के निर्देश दिए हैं। ओडीआरएफ, एनडीआरएफ और फायर ब्रिगेड के जवान सड़कों पर गिरे पेड़ों को हटाने में जुटे हुए हैं। बिजली सब स्टेशन और बिजली पोलों की मरम्मत की जा रही है। इस बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल आंध्र प्रदेश और ओडिशा के मुख्यमंत्रियों से बातचीत की और उन्हें चक्रवाती तूफान तितली के असर से हुए नुकसान से निपटने में हर संभव मदद का आश्वासन दिया है। प्रधानमंत्री ने ट्वीट करके ये जानकारी दी। उन्होंने चक्रवात पीड़ित लोगों की सुरक्षा और कल्याण के लिए प्रार्थना भी की।
केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह से मुलाकात करके तूफान के दौरान ओडिशा में एनडीआरएफ के अभियानों के लिए शुक्रिया अदा किया। गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने भी आपदा प्रबंधन और पुनर्वास जरूरतों के लिए केंद्रीय मदद जारी रखने का भरोसा दिया है। चक्रवात की वजह से ओडिशा और आंध्र प्रदेश के तटीय इलाकों में कल करीब 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलीं और भारी वर्षा हुई। आंध्र प्रदेश में आठ लोगों की जान चली गई और ओडिशा में भी एक व्यक्ति की मौत हो गई। दोनों राज्यों में तूफान की वजह से पेड़, बिजली के खंभे उखड़ गए और मकान भी क्षतिग्रस्त हो गए।
खतरनाक तूफान तितली गुरुवार सुबह ओडिशा के गोपालपुर और आंध्र प्रदेश के पालसा से गुजरा तो लोगों का सामना भारी बारिश और तेज हवाओं से हुआ। हवा की रफ्तार 135 से 165 किलोमीटर प्रति घंटा के बीच रही। इसके असर से आंध्र प्रदेश में तूफान के चलते श्रीकाकुलम और विजयनगरम जिलों में कम से कम आठ लोगों की मौत हो गई। राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने बताया कि दोनों जिलों में बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है। कई रूटों पर राज्य परिवहन निगम को बस सेवा भी रोकनी पड़ी। जिले में एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमों को तैनात किया गया है। मछुआरों को फिलहाल समुद्र में नहीं जाने की सलाह दी गई है।
And also the sea conditions also uh, very rough to high conditions are still prevailing over west central Bay of Bengal. Under these conditions, uh, we have advised to the fishermen not to venture into the sea. And uh, uh, the port warnings whatever we have given to the all the uh, major ports uh, of Andhra Pradesh, uh, except at uh, Kalingapatnam were removed. At uh, Kalingapatnam, local caution signal number 3 was uh, still hoisting.
उधर ओडिशा के तटीय इलाकों में पेड़ों, बिजली के खंभों और कच्चे घरों को नुकसान पहुंचा। कई जगह पर बिजली और संचार व्यवस्था में दिक्कतें आ रही हैं। एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमों समेत प्रशासन सड़कों पर यातायात बहाली के काम में लगा हुआ है। ओडिशा के विशेष राहत आयुक्त बीपी सेठी ने बताया कि गंजम, गजपति, खुर्दा, पुरी, जगतसिंहपुर, केंद्रपाड़ा, भद्रक और बालासोर में तूफान का सबसे ज्यादा असर पड़ा है। कई जगहों पर रेल यातायात भी रोकना पड़ा।
छोटा छोटा जो डिजास्टर हो रहा है अभी स्टेशन के एरिया में, इसीलिए शायद ईस्ट कोस्ट रेलवे ने मना मतलब ट्रेन कैंसिल किया है, इसलिए हमारे को परेशानी हो रहा है।
तूफान से पहले ओडिशा के तटीय इलाकों से करीब तीन लाख लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया। इसके लिए 1100 से ज्यादा राहत केंद्र बनाए गए हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में बारिश और ओलावृष्टि और पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी से मौसम का मिजाज बदल गया है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई शहरों में गुरुवार को अचानक दिन में ठंडी तेज हवाओं के बाद कई जिलों में आंधी तूफान और बारिश के साथ ओलावृष्टि हुई। बिजनौर, मेरठ, सहारनपुर और मुजफ्फरनगर में तेज बारिश हुई, जिससे फसलों को नुकसान पहुंचा है। वहीं तापमान में भी गिरावट आई है। मुजफ्फरनगर में बारिश से संबंधित घटनाओं में एक व्यक्ति की मौत हो गई, जबकि तीन जख्मी हो गए।
पंजाब और हरियाणा में भी कल कई जगहों पर बारिश से जहाँ तापमान में गिरावट आई, वहीं बारिश के साथ ओलावृष्टि ने किसानों की चिंता बढ़ा दी। वहीं हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के ऊँचे पर्वतीय क्षेत्रों में बारिश और बर्फबारी के बाद ठंड ने दस्तक दे दी है। गुरुवार को हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति के ऊँचे पर्वतीय क्षेत्रों में कई जगह ताजा बर्फबारी हुई है। प्रदेश की राजधानी शिमला में सुबह से ही ठंडी हवाओं का दौर जारी रहा। साथ ही बिलासपुर, हमीरपुर, धर्मशाला और चंबा के कुछ एक क्षेत्रों में भी हल्की बारिश दर्ज की गई। उधर गढ़वाल में बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री और हेमकुंड साहिब की चोटियों और कुमाऊं के मुनस्यारी, धारचूला और बागेश्वर की पिंडर घाटी में गुरुवार को बर्फबारी हुई। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली और चंडीगढ़ समेत 23 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को निर्देश दिया है कि वो निर्धारित गुणवत्ता के भीतर वायु गुणवत्ता मानक लाने के लिए दो महीने के भीतर कार्य योजना तैयार करें। हर साल सर्दियों की शुरुआत से पहले ही प्रदूषण की समस्या विकराल रूप धारण कर लेती है। एनजीटी चाहता है कि इस साल वही स्थिति ना दोहराई जाए और सरकार इसके लिए पहले से तैयार रहे। देश में करीब 102 शहर ऐसे हैं जहाँ वायु की गुणवत्ता मानकों के अनुरूप नहीं है। एनजीटी ने वायु गुणवत्ता निगरानी समिति गठित करने का भी आदेश दिया है। साथ ही केंद्र और राज्यों के प्रदूषण नियंत्रण बोर्डों से सार्वजनिक शिकायत निवारण के लिए पोर्टल विकसित करने की बात कही है। इस बीच पंजाब में पराली जलाने के मुद्दे को लेकर किसान संगठन और पंजाब सरकार आमने सामने हैं, जहाँ एक और पंजाब सरकार कोशिश कर रही है कि किसान पराली ना जलाएँ और पराली से निपटने के लिए दूसरे रास्ते इख्तियार करें। पराली जलाने पर रोक के लिए कल पंजाब सरकार ने तीन मोबाइल ऐप शुरू किए हैं। वहीं किसान पराली जलाने पर अड़े हुए हैं। किसान संगठनों का कहना है कि उनके पास पराली जलाने के अलावा कोई और विकल्प नहीं है। केंद्र ने भी पंजाब और हरियाणा से पराली जलाए जाने से रोकने के लिए गंभीरता से काम करने की अपील की है। इस बीच राजधानी दिल्ली में हवा की रफ्तार में सुधार के बावजूद वायु गुणवत्ता गुरुवार को लगातार चौथे दिन खराब रही। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि चौथी औद्योगिक क्रांति में भारत का अभूतपूर्व योगदान होगा और भारत इसे सिर्फ इंडस्ट्री में परिवर्तन के तौर पर नहीं, बल्कि सामाजिक परिवर्तन के आधार के तौर पर देख रहा है। मुंबई में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की चौथी औद्योगिक क्रांति केंद्र के शुरुआत होने के मौके पर दिल्ली में प्रधानमंत्री ने कहा कि आज भारत दुनिया के सबसे बड़े डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर वाले देशों में से एक है। पूरी दुनिया में सबसे सस्ता और ज्यादा डेटा भारत में खपत हो रहा है।
भारत में चौथी औद्योगिक क्रांति केंद्र की शुरुआत के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि अलग अलग तकनीकों के बीच सामंजस्य समन्वय चौथी औद्योगिक क्रांति का आधार बन रहा है। ऐसे में सैन फ्रांसिस्को, टोक्यो और बीजिंग के बाद अब भारत में इस महत्वपूर्ण सेंटर का खुलना भविष्य की असीम संभावनाओं के द्वार खोलता है।
विशाल और विविध भारत की ये सक्सेस स्टोरी
उन्होंने कहा कि भारत इसे सिर्फ़ इंडस्ट्री के परिवर्तन के तौर पर नहीं, बल्कि सामाजिक परिवर्तन के आधार के तौर पर देख रहा है।
कृषि मेरा दृढ़ विश्वास है कि इंडस्ट्री 4.0 का इस्तेमाल करके भारत की गरीबी को समाप्त करने में बहुत अहम भूमिका निभाई जा सकती है। देश के गरीब वंचित वर्ग को, समाज के उपेक्षित वर्ग के जीवन को बेहतर बनाया जा सकता है।
Artificial intelligence, machine learning, internet of things, blockchain, big data ऐसी तमाम नई तकनीकों में भारत के विकास को नई ऊंचाइयों पर ले जाने की ताकत है। साथ ही रोजगार के लाखों अवसर बनाने और लोगों के जीवन को बेहतर बनाने की क्षमता है। इसे समझते हुए ही भारत सरकार skill India mission, startup India, stand up India, Atal innovation mission जैसे कार्यक्रम चला रही है। आज देश में तीन लाख सीएससी काम कर रहे हैं। ग्रामीण इलाकों में सरकार बत्तीस हजार से ज्यादा वाईफाई और हॉटस्पॉट मुहैया कराने के लिए काम कर रही है, जिससे देश का युवा बदलती हुई तकनीकों के लिए तैयार हो सके।
आधार, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी UPI, e sign, e national agriculture market यानी e NAM, government e market place यानी जैम, डिजी लॉकर जैसे यूनिक इंटरफेसेस भारत को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से टेक्नोलॉजी लीडर बनने में मदद कर रहे हैं। इनकी वजह से ज्यादा से ज्यादा लोग तेजी के साथ डिजिटल डिजिटल टेक्नोलॉजी से जुड़ रहे हैं।
प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत की विविधता, डेमोग्राफिक पोटेंशियल, तेजी से बढ़ते बाजार का आकार और डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर भारत को रिसर्च और इंप्लीमेंटेशन का ग्लोबल हब बनाने की क्षमता रखता है। भारत में होने वाले इनोवेशंस का लाभ पूरी दुनिया को मिलेगा, पूरी मानवता को मिलेगा। मुंबई में शुरू हुआ नया सेंटर सबका साथ सबका विकास की दिशा में किए जा रहे प्रयासों की मदद करेगा और सरकार की नीतियों को डिजाइन करने में भी मदद करेगा। पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
चौथी औद्योगिक क्रांति के लिए सरकार की तैयारी और इस दिशा में किए जा रहे प्रयासों पर नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत से बात की हमारे संवाददाता पंचानन मिश्रा ने।
चौथी औद्योगिक क्रांति की शुरुआत के लिए सेंटर मुंबई में बनेगा और कैसे ये देश की डिजिटल इकोनॉमी है उसको आगे बढ़ाएगा। इसमें ड्रोन भी है, इसमें ब्लॉकचेन भी है और इसके अलावा और भी डिजिटल माध्यम है। नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत जी हमारे साथ हैं। सर, ये जो औद्योगिक क्रांति की बात की जा रही है, भारत में मुंबई में सेंटर बन रहा है, तो क्या बदलाव आने वाला है देश में इससे?
नहीं, देखिए, प्रधानमंत्री जी ने जैसे कहा कि डिजिटल इंडिया में बहुत प्रोग्रेस हुई है। हमारे यहाँ पिछले चार साल में जो डेटा है उसका रेट बहुत गिरा है, हम हमारा जो डेटा कंजम्पशन है वो चाइना और अमेरिका से ज़्यादा डेटा है। तो इस समय एक ऐसा समय है जबकि हम कई चीज़ों में प्रोग्रेस कर सकते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि जब पहला इंडस्ट्रियल क्रांति हुई थी और दूसरी इंडस्ट्रियल क्रांति हुई थी तब हम गुलाम थे। तीसरी क्रांति के समय हम अपनी गरीबी से जुड़, उस समय कई दिक्कतें थीं, पर फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के लिए हम पूरी तरह तैयार हैं और हमें इसको उपयोग करके कई एरियाज़ हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन, इनको हम अपनी गरीबी को कैसे ज़्यादा प्रगति कर सकें, कैसे हम लोगों को पावर्टी लाइन से आगे ले जा सकें, इसमें कैसे उपयोग कर सकते हैं, कैसे हम अपने फार्मर्स की इनकम को डबल कर सकते हैं और प्रोडक्टिविटी के लिए कैसे उपयोग कर सकते हैं, या हेल्थ क्षेत्र में जब हम प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स को लिंक कर रहे हैं तो उसमें कैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करें, या लैंड रिकॉर्ड के लिए कैसे ब्लॉकचेन को उपयोग करें। तो ये बड़े इनोवेटिव एरियाज़ हैं जहां टेक्नोलॉजी को उपयोग करके हमें क्वांटम जंप लेनी ज़रूरी है।
सर, पीएम ने एक ये बात कही कि आमतौर पे डर रहता है कि कोई इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन होगा तो नौकरियां चली जाएंगी, जॉब में कमी होगी। उन्होंने कहा इससे जॉब बढ़ेंगी। और
नहीं तो ज़रूर नए, देखिए जॉब ज़रूर बढ़ेंगी, नए तरीके के जॉब्स बढ़ेंगी और इसके लिए एजुकेशन क्षेत्र में बहुत बदलाव लाने की ज़रूरत है जो कि गवर्नमेंट कर रही है अटल इनोवेशन मिशन से। और हमने करीब तीन हज़ार नए टिंकरिंग लैब्स खोले हैं जहां छठी क्लास के बच्चे रोबोट, थ्री डी प्रिंटर्स और इंटरनेट ऑफ थिंग्स के साथ बड़े होते हैं। और तो ये एक बहुत बड़ी क्रांति आई है और इससे हमें स्किल, नए स्किल सेट्स लाने पड़ेंगे और मल्टीटास्किंग करनी पड़ेगी। तो ये सब ज़रूरी है देश में। और ये जब डिजिटाइजेशन इतना हुआ है, इसके साथ-साथ ये भी बदलाव आ रहे हैं बड़े ज़ोरों से।
उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने कहा है कि भारत के समावेशी विकास की गति में तेजी लाने में निजी क्षेत्र बड़ी भूमिका निभा सकता है और इसका मकसद केवल लाभ कमाना नहीं होना चाहिए, उसे यह भी सुनिश्चित करना चाहिए कि कमजोर वर्गों को बराबर अवसर मिले। चेन्नई में तमिलनाडु चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के कार्यक्रम में कल उन्होंने कहा कि व्यापार और उत्पादन बढ़ाने के लिए चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स सरकारों और उद्योग के बीच पुल का काम करता है। उपराष्ट्रपति ने कहा कि अपशिष्ट निपटान, रसायनों और कीटनाशकों का उपयोग, खाद्य प्रसंस्करण के मानकों पर अमल समेत ऐसे कई क्षेत्र हैं जहां निजी क्षेत्र को स्वनियमन की जरूरत है। इससे चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स को अहम भूमिका निभानी चाहिए। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने कहा है कि सभी देशों को ये सुनिश्चित करना चाहिए कि आर्थिक अपराधियों को अपने यहाँ शरण न देकर उनका प्रत्यर्पण किया जाए, जिससे कोई निवेशकों और ग्राहकों को धोखा देने की हिम्मत ना कर पाए और फिर देश छोड़कर चला ना जाए।
World is changing at a rapid pace, aided by technological and digital revolutions. Any nation unable to keep pace with changes will become obsolete. India is at the threshold of becoming one of the major economic power, and the private sector can play a big role in accelerating the growth and development of the country. In the entire world today, economy is slowing down, but India is one place which is very bright and where everybody wants to invest in India.
केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा है कि जीएसटी टैक्स चोरी का पता लगाने में मददगार साबित हो रहा है। वित्त मंत्री ने ये बात कल उनतीसवें अकाउंटेंट्स जनरल कॉन्फ्रेंस के समापन कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कही। उन्होंने बताया कि सरकार की कोशिशों से टैक्स कलेक्शन में सालाना 15 से 20 फीसदी की बढ़ोतरी हो रही है। वित्त मंत्री ने यह भी कहा कि आधार का इस्तेमाल जासूसी के लिए नहीं बल्कि संसाधनों के दुरुपयोग के लिए कारगर है। इस मौके पर देश के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक राजीव महर्षि के अलावा कैग के आला अधिकारी भी मौजूद थे।
The economy has been increasingly becoming formalized. In an informal economy, large amount of non-tax compliance takes place, <coughs> predominance of cash is there. And as the economy gets formalized, with each day you move in the direction of the government being able to bring more and more people into the formal sector of the economy.
और खबरें लगातार जारी हैं। हम लौट रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने इलेक्ट्रॉनिक्स नीति 2018 का मसौदा जारी किया है। इसके तहत 2025 तक देश में 4 बिलियन डॉलर के इलेक्ट्रॉनिक्स निर्माण क्षेत्र को तैयार करना है। मोबाइल फोन डिवाइस सेगमेंट इसका तीन चौथाई होगा। राष्ट्रीय ड्राफ्ट इलेक्ट्रॉनिक्स नीति 2018 देश में इलेक्ट्रॉनिक्स निर्माण को बढ़ावा देकर देश के आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है। इस नीति में 2025 में मोबाइल फोन उत्पादन को 500 मिलियन इकाई से बढ़ाकर एक अरब मोबाइल फोन इकाई तक पहुंचाना है। इस नीति में इलेक्ट्रॉनिक्स निर्माण क्षेत्र पर 400 अरब डॉलर के राजस्व का लक्ष्य रखा गया है। इसमें मोबाइल फोन निर्माण का हिस्सा लगभग 190 अरब डॉलर होगा। इस नीति में इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट के उत्पादन को बढ़ावा दिया जाएगा। चमड़ा और जूता उद्योग में रोजगार के अवसर पैदा करने के लिए केंद्र सरकार ने विशेष पैकेज को मंजूरी दी है। पैकेज में 2017 से 2020 के लिए 2600 करोड़ रुपए की लागत की मंजूरी से केंद्रीय क्षेत्र की योजना इंडियन फुटवेयर, लेदर और एक्सेसरीज डेवलपमेंट प्रोग्राम का कार्यान्वयन शामिल है। इस योजना का लक्ष्य चमड़ा उद्योग के लिए आधारभूत सुविधाओं का विकास करना, चमड़ा उद्योग से जुड़ी पर्यावरण संबंधी चिंताओं का समाधान करना, अतिरिक्त निवेश को आसान बनाना, रोजगार सृजन करना और उत्पादन बढ़ाना है।
कर प्रोत्साहनों में इजाफा होने से इस क्षेत्र में बड़े पैमाने पर निवेश आकर्षित होंगे और श्रम कानून में सुधार होने से इस क्षेत्र से अर्थव्यवस्था में योगदान बढ़ेगा। तमिलनाडु में चमड़ा उद्योग पर जोर देते हुए औद्योगिक नीति और संवर्धन विभाग द्वारा एक करोड़ रुपए की कुल लागत से चार परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। उद्योग नीति और संवर्धन विभाग ने पश्चिम बंगाल के बंतला में एक वृहद लेदर क्लस्टर के लिए अपनी सैद्धांतिक मंजूरी भी दी है। इससे लगभग 7000 लोगों को रोजगार मिलेगा और 400 से 500 करोड़ रुपए का निवेश संभव होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज दिल्ली में राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के स्थापना दिवस के रजत जयंती समारोह में शामिल होंगे। इस मौके पर प्रधानमंत्री एक डाक टिकट और विशेष कवर भी जारी करेंगे। वो एनएचआरसी की वेबसाइट के नए संस्करण की भी शुरुआत करेंगे। ये वेबसाइट विशेष रूप से जरूरतमंद लोगों के लिए अधिक अनुकूल और सुलभ होगी। इस अवसर पर प्रधानमंत्री एक सभा को भी संबोधित करेंगे। देश भर की जेलों से 900 से ज्यादा कैदियों को रिहा किया जा चुका है। गृह मंत्रालय ने 2 अक्टूबर को शुरू हुई महात्मा गांधी की 150वीं जयंती पर साल भर चलने के आयोजनों के तहत रिहा किया है। कैदियों को माफी योजना के तहत रिहा किया गया है। 55 साल से ज्यादा उम्र वाली महिला कैदी और 60 साल से ज्यादा आयु वाले पुरुष कैदियों को केंद्र सरकार द्वारा घोषित की गई माफी योजना के तहत रिहा किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में 18 जुलाई 2018 को कैबिनेट की बैठक में फैसला लिया गया था। फैसले के तहत ऐसे कैदियों को रिहा किया गया है जो अपनी आधी सजा काट चुके थे या इस योजना के तहत कैदियों के कुछ दूसरे वर्गों के अनुरूप थे। पहले चरण में राज्य और केंद्र प्रशासित क्षेत्रों ने अपने अधिकार क्षेत्र में सक्षम प्राधिकारियों की मंजूरी प्राप्त करके 900 से अधिक कैदियों को रिहा किया है। दूसरे और तीसरे चरण में 6 अप्रैल 2019 और 2 अक्टूबर 2019 को कैदी रिहा किए जाएँगे। 2019 के पद्म पुरस्कारों के लिए करीब पचास हजार लोगों के नाम के प्रस्ताव सरकार को मिले हैं। ये पुरस्कार विभिन्न क्षेत्रों में उल्लेखनीय काम करने वाले लोगों को राष्ट्रपति प्रदान करते हैं। पद्म पुरस्कारों के लिए गृह मंत्रालय को अभी तक उनचास हजार नौ सौ बयानवे लोगों के नाम मिले हैं। ये तादाद 2010 में आए प्रस्तावों की संख्या से 32 गुना ज्यादा है। पद्म भूषण पुरस्कार उच्च स्तरीय सेवा कार्यों के लिए होता है, जबकि पद्मश्री समाज के किसी भी क्षेत्र में उत्तम कार्य करने के लिए दिया जाता है। ये क्षेत्र कला, साहित्य, शिक्षा, खेल, चिकित्सा, सामाजिक कार्य, विज्ञान और तकनीक, सामाजिक मामलों, समाज सेवा, व्यापार और औद्योगिक गतिविधियां शामिल हैं। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ताजिकिस्तान की राजधानी दुशांबे पहुंच गई हैं। वो दुशांबे में हो रहे शंघाई सहयोग संगठन के दो दिवसीय सम्मेलन में हिस्सा लेंगी। सम्मेलन में अहम क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों के अलावा आतंकवाद से मुकाबला करने में परस्पर सहयोग से जुड़ी चर्चा भी की जाएगी। एससीओ शासनाध्यक्षों की परिषद की बैठक में सीरिया, अफगानिस्तान और कोरियाई प्रायद्वीप की स्थिति की समीक्षा होने की संभावना है।
जून 2017 में भारत के एससीओ का पूर्णकालिक सदस्य बनने के बाद शासनाध्यक्ष परिषद की ये दूसरी बैठक है। विदेश मंत्रालय के मुताबिक बैठक में शामिल नेता एससीओ के विकास की संभावना पर चर्चा करेंगे। पिछले साल भारत के साथ पाकिस्तान को भी एससीओ की सदस्यता दी गई थी। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने कल अफगानिस्तान के मुख्य कार्यपालक अधिकारी अब्दुल्ला अब्दुल्ला से भी मुलाकात की। दोनों नेताओं ने परस्पर और क्षेत्रीय हितों के मुद्दों पर व्यापक चर्चा की। साथ ही शंघाई सहयोग संगठन की शासनाध्यक्ष परिषद के दो दिवसीय सम्मेलन के मौके पर यह वार्ता हुई। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने ताजिकिस्तान के अपने समकक्ष सिरोजुद्दीन मोहरुद्दीन से मुलाकात की। दोनों नेताओं ने विकास, सहयोग, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, स्वास्थ्य, रक्षा और सुरक्षा के क्षेत्र में करीबी द्विपक्षीय संबंधों को और मजबूत करने पर चर्चा की। शंघाई सहयोग संगठन के शासनाध्यक्षों की परिषद के दो दिवसीय सम्मेलन के इतर दोनों नेताओं ने वार्ता की है।
ये मध्य एशिया में भारत के प्रति जो एक प्यार, एक प्रेम की भावना है, वो यूँ ही नहीं बन गई। वो इसलिए बनी कि हमारी फैमिली वैल्यूज़, हमारे पारिवारिक मूल्य, हमारी संस्कृति एक दूसरे से मिलती है। उन पारिवारिक मूल्यों के कारण इन देशों को भारत अपना लगता है और भारत को ये देश अपने लगते हैं। और मैं ये कहना चाहूँगी कि वर्तमान सरकार के कार्यकाल में इन देशों के साथ हमारा रिश्ता जितना ऊँचा हुआ है, वो आगे और ऊँचा होता जाएगा।
रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन ने कल अपने फ्रांसीसी समकक्ष फ्लोरेंस पार्ली के साथ भारत और फ्रांस के बीच सामरिक और रक्षा सहयोग को मजबूत करने के तौर तरीकों पर व्यापक बातचीत की। ये बातचीत वार्षिक भारत फ्रांस रक्षा मंत्री स्तरीय वार्ता के प्रारूप के तहत हुई, जिस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और फ्रांसीसी राष्ट्रपति इमानुएल मैक्रो के बीच शिखर वार्ता के दौरान सहमति बनी थी। आधिकारिक सूत्रों ने बताया है कि दोनों रक्षा मंत्रियों ने परस्पर हितों के विभिन्न द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों पर प्रतिनिधिमंडल स्तर की वार्ता के बाद आपस में बातचीत की। और अब बात खेलों की दुनिया की। भारत और वेस्टइंडीज के बीच दो टेस्ट मैचों की सीरीज के दूसरे और आखिरी मैच का टॉस हो गया है। वेस्टइंडीज ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया है। ये मैच हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में अब से कुछ देर में शुरू होगा। घरेलू मैदानों पर भारत का प्रदर्शन शानदार रहा है और वहीं वेस्टइंडीज की टीम की कोशिश सीरीज में बराबरी करने की होगी। भारत ने राजकोट में पहला टेस्ट मैच पारी और दो सौ बहत्तर रन के रिकॉर्ड के अंतर से जीता था। एशियाई पैरा खेलों में भारत का शानदार प्रदर्शन जारी है। भारत आठ स्वर्ण, सत्रह रजत और 25 कांस्य पदकों समेत 50 पदक जीत चुका है। शरद कुमार ने पुरुषों की ऊँची कूद स्पर्धा में स्वर्ण पदक हासिल किया। ऊँची कूद की टी फोर्टी टू और 63 वर्ग में एक दशमलव नौ शून्य मीटर की कूद के साथ पदक जीता। इसी स्पर्धा में वरुण भाटी को रजत और थांगवेलु मरियप्पन ने कांस्य जीता।
बैडमिंटन खिलाड़ी लक्ष्य सेन युवा ओलंपिक खेलों के फाइनल में पहुँच गए हैं। सेमीफाइनल में लक्ष्य ने जापान के खिलाड़ी नारोका को चौदह इक्कीस, इक्कीस पंद्रह, चौबीस बाईस से हराया। इस जीत के साथ लक्ष्य ने देश के लिए एक और मेडल पक्का कर लिया है। फाइनल में लक्ष्य का सामना चीन के खिलाड़ी से होगा। गंगा के मुद्दे पर 111 दिन से अनशन पर बैठे पर्यावरणविद जीडी अग्रवाल का छियासी साल की उम्र में निधन हो गया है। वो गंगा की सफाई को लेकर 22 जून से अनशन कर रहे थे और उनका कल एम्स ऋषिकेश में निधन हो गया। जीडी अग्रवाल के निधन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके शोक व्यक्त किया है। प्रधानमंत्री ने लिखा कि सीखने, शिक्षा, पर्यावरण संरक्षण, विशेष रूप से गंगा सफाई की दिशा में उनके जुनून के लिए उन्हें हमेशा याद किया जाएगा। स्वतंत्रता सेनानी, प्रखर चिंतक और समाजवादी नेता डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की आज पुण्यतिथि है। गांधी जी के विराट व्यक्तित्व से प्रभावित लोहिया का जन्म 23 मार्च 1910 को उत्तर प्रदेश के फैजाबाद जिले में हुआ। भारत छोड़ो आंदोलन को पूरे देश में फैलाने में लोहिया ने अहम योगदान दिया। राम मनोहर लोहिया को उनकी देशभक्ति और समाजवादी विचारों के लिए जाना जाता है। वो जात पात के घोर विरोधी थे। लोहिया ने उन मुद्दों को उठाया जो लंबे समय से देश की तरक्की में बाधा पैदा कर रहे थे। उन्होंने खेती से जुड़ी परेशानियों से निपटने के लिए हिंद किसान पंचायत का गठन भी किया। उन्नीस सौ सड़सठ में आज ही के दिन उनका देहांत हुआ था। हर दिल अजीज उर्दू के मशहूर शायर और हिंदी फिल्मों के गीतकार निदा फाजली की जयंती है। निदा फाजली ने उर्दू शायरी को लोकप्रिय बनाने वाली ऐसी गजलें लिखी जिन्हें हर उम्र के लोगों ने दिल से लगाया। 12 अक्टूबर 1938 को ग्वालियर में जन्मे निदा फाजली को शायरी का अंदाज पिता से विरासत में मिला।
इश्क कीजिए फिर समझिए, इश्क कीजिए फिर समझिए, जिंदगी क्या चीज है। गरज बरस प्यासी धरती पर, फिर पानी दे मौला। चिड़ियों को दाने, बच्चों को गुड़ धानी दे मौला।
कभी किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, कहीं ज़मीं तो कहीं आसमान नहीं मिलता।
तू इस तरह से मेरी जिंदगी में शामिल है, तू इस तरह से मेरी जिंदगी में शामिल है, जहाँ भी जा।
और इसी के साथ फिलहाल सुबह नौ बजे की खबरों में इतना ही। एक ब्रेक के बाद विशेष में देखिए लोकनायक जयप्रकाश नारायण। नमस्कार।